हाय फ्रेंड्स, आज मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए खीरे की एक बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी फ्रेंड्स, जो कि आप लोग हमेशा खाना पसंद करेंगे। मोस्टली क्या होता है, बच्चे खीरा खाना पसंद नहीं करते हैं, तो अगर आप उनको इस प्रकार से नाश्ता बना करके देंगे तो वो लोग खीरा भी खाएंगे और उनको हेल्दी नाश्ता भी मिलेगा, जिसकी वजह से एक तो ये टेस्टी भी बहुत होता है और उनकी हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा रहेगा। सुबह की भागदौड़ में सब कुछ ये होता है फ्रेंड, झटपट कुछ इंस्टेंट बन जाए और टेस्टी भी बहुत लगे और सब लोग उसको खा भी सकें। तो ऐसा ही एक नाश्ता मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए फ्रेंड्स, जो कि बहुत टेस्टी लगेगा। तो चलिए शुरू करते हैं इसको बनाना। इसको बनाने के लिए हमने यहाँ पे एक खीरे का यूज़ किया है फ्रेंड्स। आप क्वांटिटी ज़्यादा भी कर सकते हैं अगर आपको खीरे का फ्लेवर ज़्यादा पसंद है तो। तो मैं यहाँ पे एक खीरे का यूज़ करूँगी, ये बड़े साइज़ का खीरा है। तो अब इसको क्या करेंगे, दोनों साइड से कट कर लेंगे। इससे क्या होगा, जो ये कड़वा लगता है बिल्कुल भी कड़वा नहीं लगेगा। तो बस इसको ऊपर से कट करेंगे। कट करने के बाद से इस तरह से रब करेंगे। इससे क्या होगा, इसकी जितनी भी कड़वाहट है वो निकल जाएगी। तो हमने इसको दोनों तरफ से कट करके, यानी कि दोनों साइड से कट करके इस तरह से रब करके इसकी जो जितनी कड़वाहट है इससे वो निकल गई। और फ्रेंड्स, अभी टाइम है समर का, जिसकी वजह से मार्केट में काफ़ी खीरे आ रहे हैं, हरे हरे ताज़े ताज़े। तो आप लोग एक बार ज़रूर लेकर के आएँ और इसको ज़रूर एक बार इस रेसिपी को ट्राई करें, आप लोग को बहुत पसंद आएगी और सच मानिए बहुत ही हेल्दी है। एक बार आप इसको बना लेंगे तो आप लोग हमेशा इसको बनाना चाहेंगे। आप इसे मॉर्निंग में ब्रेकफास्ट के टाइम पे बना सकते हैं या फिर इवनिंग में स्नैक्स के टाइम पे भी बना सकते हैं। जो लोग वेट लूज़ कर रहे हैं उनके लिए भी बहुत ही हेल्दी नाश्ता है, इससे पेट भी भरेगा। और इसमें हम मात्र दो चम्मच तेल का यूज़ करेंगे, जिसकी वजह से ये ऑयली भी नहीं है, तो इसलिए इसको कोई भी खा सकता है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे हमने खीरे के छिलके को छील करके हटा लिया है। आप चाहें तो छिलके के साथ भी रेसिपी बना सकते हैं या फिर आप इस तरह से भी बना सकते हैं। तो खीरे का छिलका थोड़ा हार्ड लग रहा था मुझे, इसलिए मैंने उसको हटा दिया है। और उसका जो सॉफ्ट वाला पार्ट होता है, देखिए इस तरह से इसको घिस लेंगे तो थोड़ी देर में देखिए एकदम घिस करके तैयार हो जाएगा। और उसके बाद से यहाँ पे हमने सारे खीरे को, यानी कि पूरा एक खीरा घिस करके तैयार कर लिया। देख सकते हैं कितनी ज़्यादा क्वांटिटी है इसकी। और इसका जो पानी है बिल्कुल भी हमको अलग नहीं करना है फ्रेंड्स। अब हम इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो इधर हमने, ये आप लोग देख सकते हैं, हमने खीरे का जो पानी है बिल्कुल भी अलग नहीं किया है, जिसकी वजह से रेसिपी और भी हेल्दी बनेगी। तो यहाँ पे बाउल में ट्रांसफ़र करने के बाद से इधर हम डालेंगे एक कप से थोड़ा सा कम सूजी। तो यहाँ पे मैं सूजी का यूज़ कर रही हूँ फ्रेंड्स, आप चाहें तो यहाँ पे चावल के आटे का भी यूज़ कर सकते हैं। मैदे का यूज़ मत करिएगा, चावल के आटे का या फिर सूजी का, दोनों में से किसी एक चीज़ का यूज़ करिएगा। और उसी के साथ में जितना हमने सूजी लिया है उसका हाफ हम यहाँ पे दही लेंगे। तो जितना सूजी लिया था उसका आधा हमने दही लिया है। और फ्रेंड्स, हमारी जो दही थी खट्टी थी, जिसकी वजह से क्वांटिटी हमने कम रखी थी। अगर आपकी दही खट्टी नहीं है तो आप उसको थोड़ा क्वांटिटी ज़्यादा रखिएगा।
खट्टी दही से ये रेसिपी बहुत ही अच्छी बन करके तैयार होती है। तो बस यहाँ पे तीनों चीज़ों को बढ़िया से हम फेंट लेंगे और क्योंकि फ्रेंड्स हमने इसमें सूजी का यूज़ किया है, जिसकी वजह से इसको थोड़ी देर फूलना ज़रूरी है तो इसको अभी हम मिक्स करके रखेंगे थोड़ी देर के लिए। पहले हम इसमें थोड़ा सा ग्रीन फ़ूड कलर डाल देंगे, क्योंकि ये रेसिपी हम खीरे से बना रहे हैं तो इसका जो कलर है, मैं चाहती हूँ कि थोड़ा ग्रीन टाइप का है, जो कि देखने में बहुत ही सुंदर लगेगा। अगर आप चाहें तो फूड कलर डाल सकते हैं, नहीं चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और बस अब इसको बढ़िया से मिक्स कर देंगे। तो देखिए किस तरह से हमने इसको मिक्स कर दिया, इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं। अगर आपको अपने बैटर की कंसिस्टेंसी पतली लगती है तो आप उसमें थोड़ा सूजी और ऐड कर दीजिएगा, जिससे वो परफेक्ट हो जाएगी। उसके बाद थोड़ा नमक डालेंगे और नमक डाल करके इसको रख देंगे पाँच से दस मिनट के लिए थोड़ा फूलने के लिए, जिससे क्या होता है ये अच्छे से फूल जाएगी सूजी भी और सारे फ्लेवर आपस में मिक्स हो जाएँगे। तो यहाँ पे दस मिनट हो चुका है, मैं वापस इसको चेक कर लेती हूँ। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, सूजी जो है वो फूल चुकी है। और उसके बाद से हम इसमें ऐड करेंगे स्पाइसीनेस के लिए चिली फ्लेक्स। तो चिली फ्लेक्स हमने यहाँ पे थोड़ी क्वांटिटी में यूज़ किए क्योंकि हमको इसे ज़्यादा तीखा नहीं बनाना है। आप लोग अपने हिसाब से रख लीजिएगा जितना भी तीखा खाना पसंद करते हैं। और उसी के साथ में थोड़ा सा हम डालेंगे यहाँ पे मैगी मसाला। तो मैगी मसाले से जो इसका टेस्ट है फ्रेंड्स बहुत ही अच्छा आता है, तो इसलिए मैं थोड़ा सा मैगी मसाला डालूँगी, बहुत ज़्यादा नहीं डालना है हमको यहाँ पे। और उसी के साथ में हम यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा ऑरिगेनो, जिससे इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा और ये बच्चों को बहुत पसंद होता है। तो जब आप बच्चों के लिए बनाएं तब ऑरिगेनो ज़रूर डालें, उनको बहुत ही टेस्टी लगेगा ये। तो बस अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और फ्रेंड्स अगर आपके पास ऑरिगेनो नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हैं, उसके बिना भी ये रेसिपी अच्छी बनेगी। अब हम इसको साइड में रख देते हैं और इधर एक केक टिन तैयार कर लेते हैं। आप इस प्रकार का कोई भी केक टिन का यूज़ कर सकते हैं या फिर जो घर में नॉर्मल प्लेट या कटोरे जैसे होते हैं आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने ऑयल लगा करके केक टिन को तैयार कर लिया। देखिए चारों साइड से बढ़िया से ऑयल लगा देंगे और लगाने के बाद से इधर हम यहाँ पे एक चम्मच बेकिंग पाउडर डालेंगे और आधा चम्मच बेकिंग सोडा डालेंगे। उसके बाद से इसको बढ़िया से मिक्स करेंगे, थोड़ा सा पानी डाल के ताकि अच्छे से फर्मेंट हो जाए। और उसके बाद बिल्कुल भी वेट नहीं करना है फ्रेंड्स, हमको फटाफट इसको ट्रांसफ़र करना है केक टिन में। और उसके बाद से इसको हम रखेंगे बेक होने के लिए। तो इसके लिए फ्रेंड्स इसको हम बेक करेंगे आज कढ़ाई में, यानी कि नीचे थोड़ा सा पानी डाल के हमने रख दिया था गर्म होने के लिए। और उसके बाद एक कटर रखेंगे नीचे, आप किसी भी कटोरी का भी यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद इसे ढक करके पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे। बीच बीच में चेक कर लेंगे फ्रेंड्स नाइफ़ की हेल्प से या फिर टूथपिक की हेल्प से। अगर बैटर चिपक रहा है तो समझ जाइए अब ये गीला है, पाँच मिनट और पका लीजिए, परफेक्ट हो जाएगा। तो हमारा तो यहाँ पे बन करके एकदम तैयार हो गया था, बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा था। तो अब इसको जब ये ठंडा हो गया तब हम इस तरह से निकाल लेंगे। तो बहुत ही ईजी वे में फ्रेंड्स डीमोल्ड हो जाता है ये। देखिए मैं इसको निकाल लेती हूँ। ये बहुत ही फ्लफ़ी और बहुत ही स्पॉन्जी बन के तैयार हुआ है फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं कितनी अच्छी जालीदार ये इस पर जाली जैसी आई है। तो इस प्रकार से होना चाहिए, देखने में लगेगा कि ये ढोकला जैसा है, लेकिन ये ढोकला नहीं है।
बहुत ही अच्छा सा नाश्ता है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर अब हम इसको कट करेंगे। देखिए मैं इसको कितना भी दबा रही हूँ, ये दब रहा है, फिर वापस ऊपर आ जा रहा है, यानी कि बहुत अच्छा स्पॉन्जी बन करके तैयार हुआ है। अब हम इसको कट कर लेंगे। तो आप जैसे चाहें वैसे पीसेस में कट कर सकते हैं। मैं इसको इस तरह से कट करूँगी। और एक चीज़ और फ्रेंड्स, ये नाश्ता पूरी तरह से बन करके तैयार है। अगर आप चाहें तो ऐसे भी खा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर चाहें तो थोड़ा सा तड़का भी लगा सकते हैं, जैसे कि मैं लगाऊंगी आगे। तो यहाँ पर देखिए मैं थोड़े से बड़े-बड़े पीसेस रखूँगी इस तरह से। तो आप लोग देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना सुंदर, कितना टेम्पटिंग लग रहा है देखने में। और भी अच्छा हो जाएगा, इसका टेस्ट और भी बढ़ जाएगा जब हम इसमें थोड़ा सा तड़का लगा देंगे तो। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देती हूँ दोनों तरफ से कितना सॉफ्ट सॉफ्ट स्पॉन्जी सा बन करके तैयार हुआ है। देखिए फ्रेंड्स, तो आप लोग ज़रूर इसको एक बार बना करके खिलाइएगा फैमिली वालों को, सबको बहुत पसंद आएगा और बहुत ही हेल्दी नाश्ता है ये। तो उसके बाद से हमने यहाँ पे एक पैन रखा था इसमें तड़का लगाने के लिए। तो यहाँ पे पैन गरम हो गया। गरम होने के बाद से दो से तीन चम्मच जितना ऑयल डालेंगे और उसके बाद से हम इसमें डालेंगे थोड़ा कड़ी पत्ता। कड़ी पत्ता डालने के बाद से राई डालेंगे और थोड़ी सी सौंफ डालेंगे। इन तीनों चीज़ों का जो तड़का है फ्रेंड्स बहुत ही टेस्टी लगता है, तो इसीलिए हम यहाँ पे तीन चीज़ का यूज़ कर रहे हैं। आप चाहें तो वाइट वाली जो तिल होती है उसका भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी इसका टेस्ट जो है बहुत अच्छा आता है। तो इन सब चीज़ों को थोड़ा सा केयरफुली डालें फ्रेंड्स, क्योंकि डालने के बाद ऑयल में थोड़े से छींटे आते हैं। तो छींटे आते हैं तो उससे आप जल सकते हैं, इसलिए थोड़ा सा दूर रह करके ये प्रोसेस करें। और उसके बाद से एक एक करके हमारा जो नाश्ता है इसको इस तरह से लगा देंगे। और फ्रेंड्स अगर आप लोग को हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। साथ ही में अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा और ऑल पे क्लिक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। हम आने वाले टाइम में भी इस प्रकार की अच्छी अच्छी रेसिपीज़ आप लोग के लिए लेकर के आते रहेंगे, तो उसके लिए प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल, ताकि आप लोग हमेशा इस प्रकार की हल्की फुल्की रेसिपीज़ देखते रहें। और मैं हमेशा ऐसी रेसिपी लेके आती हूँ फ्रेंड्स जो आप ईजी वे में बना करके तैयार कर सकते हैं। और ऐसी बहुत सारी रेसिपीज़ पहले से चैनल पे अवेलेबल है, प्लीज़ एक बार जा करके ज़रूर देखें। तो आप लोग देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना सुंदर कलर आया है इसका, कितना अच्छा दिख रहा है देखने में ये। तो आप लोग एक बार इसको ट्राई ज़रूर करिएगा और कमेंट में फीडबैक ज़रूर शेयर करिएगा हमारे साथ कि कैसी बनी है आप लोगों की रेसिपी। और फिर इसको देखिए इस तरह से पलटते हुए दोनों साइड से सेक लेंगे और बीच-बीच में इस तरह से थोड़ा सा हिलाते जाएंगे ताकि सारे पीसेस अच्छे से सेक करके तैयार हों। तो दोनों तरफ से पलटते हुए सेक लेंगे, जिसकी वजह से इसका जो कलर है गोल्डन ब्राउन आ जाएगा और बहुत ही अच्छा लगेगा ये खाने में। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स हमने इसको दोनों तरफ से पलटते हुए बढ़िया से सेक लिया है, जिसकी वजह से बहुत ही क्रिस्पी भी दिख रहा है और बहुत टेस्टी लगेगा इसकी वजह से खाने में। तो यहाँ पे हमने प्लेट में सर्व करके भी दिखाया आप लोगों को। अगर आप चाहें तो इसको हरी चटनी के साथ या फिर केचप के साथ, जैसे भी आपको ठीक लगे उसके साथ एंजॉय करें, बहुत ही अच्छा लगता है। और केचप के साथ भी आप इसको खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है उससे भी। तो आज की वीडियो में बस इतना ही फ्रेंड्स, आप लोग भी बनाएं, खाएं, एंजॉय करें, फीडबैक शेयर करना ना भूलें हमारे साथ। तो आज की वीडियो में बस इतना ही फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.